हेलो दोस्तों, Avi Mak Education में मैं अरविंद मकवाना आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे भारतीय संविधान के Most imp प्रश्न पार्ट 15। इससे पहले 14 पार्ट अपलोड हो चुके हैं, यदि देखना बाकी हो तो देख लीजिएगा। तो अति महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन है वही इस वीडियो में हम देखेंगे, जो एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं और लास्ट में आपकी टेस्ट भी ली जाएगी। तो इसी वीडियो में से वहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अच्छी तरह से वीडियो देखिए और लास्ट में टेस्ट देके आप अपना नॉलेज भी बढ़ा सकते हैं। इसका PDF भी आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, कहाँ से मिलेगा वो भी मैं आपको बता दूंगा। भारत की किस निधि में सरकार द्वारा या उसकी ओर से प्राप्त सभी राजस्व जमा कराया जाता है? संचित निधि में कराया जाता है। नए ऋण, पुराने ऋणों की अदायगी इत्यादि से प्राप्त होने वाला धन इत्यादि संचित निधि में जमा कराए जाते हैं। इसे खर्च करने के लिए किसकी अनुमति आवश्यक है? संसद की अनुमति आवश्यक है। अगर संचित निधि में जो धन जमा हुआ है उसको यूज़ करना है तो संसद की परमिशन लेनी पड़ेगी। किस संशोधन द्वारा संविधान में 10वीं अनुसूची जोड़ी गई है, जिसमें संसद तथा राज्य विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा दल बदल के कारण उन्हें अयोग्य घोषित करने से संबंधित प्रावधान थे? तो वो है फिफ्टी टूवा बयान, फिफ्टी टूवा संशोधन 1985। अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन कौन कर सकता है? राज्यसभा कर सकती है, दो तृतीयांश बहुमति से, दो तिहाई बहुमति होगी तो कर सकती है। भारत की संवैधानिक गुत्थी को सुलझाने के लिए सीआर फार्मूले तथा वेवेल प्लान कब हुआ? 1944 और 1945 में। यानी सीआर फार्मूला जो है वो 1944 में आया और वेवेल प्लान वो 1945 में। किस प्लान में संविधान सभा के गठन का सुझाव दिया गया? तो कैबिनेट मिशन प्लान में दिया गया 1946 में। ये जो पहले दो प्लान थे वो फेल हो चुके थे। 1944 वाला, अ, सीआर फार्मूला और वेवेल प्लान 1945, ये दोनों फेल हुए। उसके बाद कैबिनेट मिशन आया। सरकारी शिक्षण संस्थानों में धार्मिक शिक्षा का निषेध संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? अनुच्छेद 28 के अंतर्गत।
भारत में सर्वप्रथम उच्चतम न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किस अधिनियम द्वारा किया गया? रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के द्वारा उच्चतम न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया था। नागरिकों को छह स्वतंत्रताओं, जिसमें भाषण तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, सभा सम्मेलन करने की स्वतंत्रता, समुदायों के निर्माण की स्वतंत्रता, देश के सभी भागों में घूमने फिरने की स्वतंत्रता, कोई भी व्यवसाय अपनाने की स्वतंत्रता आदि का उल्लेख कहाँ किया गया है? तो छह स्वतंत्रताएं हैं हमारी। छह स्वतंत्रताओं का उल्लेख जो है वो तीसरे भाग के अनुच्छेद 19 में किया गया है। तीसरा भाग, यदि भाग पूछते हैं तो तीसरा और अनुच्छेद पूछते हैं तो 19। किस संविधान संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया है? तो पहले हमारे मौलिक अधिकार सात थे, उसमें से संपत्ति का मौलिक अधिकार हटा दिया गया, अभी हमारे मौलिक अधिकार छः है। तो चौवालीसवें संशोधन द्वारा 1979 में इसे संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया। संविधान को कितने भागों में बांटा गया है? तो 22 भागों में बांटा गया है, प्लस तीन पेटा भाग भी है। शासन की किस किसी भी संभावित दमनकारी नीति से नागरिक हितों के रक्षार्थ संविधान द्वारा नागरिकों को कौन सा अधिकार प्रदान किया गया है जिसके अंतर्गत वे न्यायालय की शरण ले सकते हैं? संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32 के अनुसार पांच तरह की रिट कर सकते हैं। भारतीय संविधान में किस देश से क्या लिया गया? तो नीति निदेशक तत्व आयरलैंड से लिए गए हैं, संघीय शासन प्रणाली कनाडा से, आपातकालीन उपबंध जर्मनी से, गणतांत्रिक व्यवस्था फ्रांसीसी से, मूल कर्तव्य सोवियत संघ से यानी रसिया से, संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका से और संसदात्मक लोकतांत्रिक प्रणाली ब्रिटेन से ली गई है। तो यहाँ पे दक्षिण अफ्रीका आएगा संशोधन की प्रक्रिया। बॉम्बे राज्य को विभाजित करके महाराष्ट्र एवं गुजरात नए राज्य कब बनाए गए? मई 1960 में। तो 1 मई 1960 को दोनों का विभाजित हुआ। पहले था राज्य का नाम बृहद मुंबई, उसमें महाराष्ट्र और गुजरात दोनों का समावेश होता था। फिर दोनों को अलग किया गया, महाराष्ट्र और गुजरात को मई 1960 में। संविधान में वर्णित मौलिक कर्तव्य किस देश के संविधान से प्रेरित है?
पूर्व सोवियत संघ के संविधान से, यानी रसिया से। नीति निदेशक तत्वों के क्रियान्वयन हेतु मौलिक अधिकारों का उल्लंघन किस स्थिति में किया जा सकता है? केवल अनुच्छेद 39 ख ग के क्रियान्वयन हेतु किया जा सकता है। ब्रिटिश व्यवस्था के अनन्य तत्व विधि के समक्ष समानता को भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में स्थान दिया गया है? अनुच्छेद 14 में। किस समिति की सिफारिशों के आधार पर संविधान में मौलिक कर्तव्य से संबंधित प्रावधानों की व्यवस्था की गई है? स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों के आधार पर। स्वर्ण सिंह समिति याद रखिएगा। संसद का सदस्य न होते हुए भी कौन संसद की कार्यवाही में अधिकारतः भाग ले सकता है? तो वो है भारत का महान्यायवादी। केंद्र सरकार के मंत्री व्यावहारिक एवं संवैधानिक रूप से किसके प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करते हैं? प्रधानमंत्री व राष्ट्रपति। कौन सा संविधान संशोधन नीति निदेशक सिद्धांतों को मौलिक अधिकारों पर श्रेष्ठता प्रदान करता है? बयालीसवां संविधान संशोधन, जिसे मिनी constitution भी कहा जाता है। राष्ट्रपति में कार्यकारिणी शक्तियां निहित है, परंतु वह उनका प्रयोग किसकी सलाह के अनुसार करता है? मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल किसके द्वारा निश्चित किया गया है? संविधान द्वारा अनुच्छेद 83 के तहत इसको निश्चित किया गया है। कौन सा राज्य लोकसभा में सर्वाधिक प्रतिनिधि भेजता है? तो सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश भेजता है। सार्वजनिक निधि का अभिभावक किसे माना जाता है? नियंत्रक महालेखा परीक्षक को माना जाता है। राज्यसभा सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? 250 अनुच्छेद 80 के तहत। अनुच्छेद 80 में 250 राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या। संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? कई बार पूछा जा चुका है ये सवाल। आंसर आएगा लोकसभा के अध्यक्ष। इसमें ऑप्शन में होता है राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यसभा के अध्यक्ष या लोकसभा के अध्यक्ष, तो लोकसभा के अध्यक्ष आएगा ऑप्शन। संसद के प्राधिकार के बिना भारत की संचित निधि से धन व्यय न किया जाए, यह सुनिश्चित करना किसका उत्तरदायित्व है? भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक का है।
राज्य की आकस्मिक निधि का परिचालन कौन करता है? राज्यपाल करता है। भारत की संप्रभुता किसमें निवास करती है? भारत की जनता में। संविधान के मूल प्रारूप में राज्यों के चार वर्ण क, ख, ग, घ थे। ये प्रवर्ग कब समाप्त किए गए? 1956 में समाप्त किए गए। भारत के संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष शब्द कब जोड़े गए? बयालीसवें संशोधन अधिनियम द्वारा 1976 में। गवर्नर जनरल भारत में किसका प्रतिनिधित्व करता था? ब्रिटिश सम्राट का। गणतंत्र के रूप में भारत का जन्म हुआ था 26 जनवरी 1950 को, तब हमारा संविधान जो है वो लागू किया गया था 26 जनवरी 1950। अनुच्छेद 39 क में वर्णित समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता का निर्देशक तत्व संविधान के किस संशोधन अधिनियम की देन है? बयालीसवें संशोधन अधिनियम की। संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारों वाले भाग में से निकालकर किसमें स्थान दिया गया है? अनुच्छेद 300 क में। संविधान सभा की पहली बैठक किस तिथि को हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को हुई थी और इसके अध्यक्ष थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। संविधान के कौन से भाग में राज्यों से पंचायती राज प्रारंभ करने की अपेक्षा की गई है? नीति निर्देशक तत्व भाग चार में। अब आपकी टेस्ट, जो हमने वीडियो देखा उसी में से आपको यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। उससे पहले यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने सभी दोस्तों को वीडियो शेयर कीजिए। चैनल सब्सक्राइब करना बाकी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में दिए हुए बेल को प्रेस कीजिए ताकि आने वाले जितने भी वीडियो है आप तुरंत ही देख पाए, आपको वेट नहीं करना पड़े। इस चैनल पे बहुत सारे वीडियो अवेलेबल है, आप चैनल के नाम पे क्लिक करके वीडियोज़ में जाके सारे वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो की PDF पाने के लिए डिस्क्रिप्शन में मेरे TELEGRAM चैनल की लिंक प्लस WhatsApp ग्रुप की लिंक दी हुई है, वहाँ पे जुड़ जाएंगे तो वहाँ पे आपको daily newspaper, daily current affair, most time P PDF और लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की अपडेट मिलती रहेगी। अब बात करते हैं टेस्ट की। एक, अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन कौन करता है?
भारतीय संविधान का प्रारूप किसने तैयार किया था? नागरिकों की छह स्वतंत्रताओं का वर्णन किस भाग में है? कौन सा राज्य लोकसभा में सर्वाधिक प्रतिनिधि भेजता है? चारों प्रश्न के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में क्रमशः देने हैं। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.